झारखंड हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश। तो दोस्तों, झारखंड हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति हो चुकी है और यह झारखंड करंट अफेयर्स से रिलेटेड है, तो इसलिए आप लोगों को ये जानकारी को ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं कि कौन बने हैं झारखंड हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश और थोड़ी सी जानकारी को देखेंगे। तो यहाँ पर हम लोग झारखंड हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश, new chief justice of Jharkhand high court, Jharkhand high court के नए मुख्य न्यायाधीश वी आर सारंगी होंगे। तो दोस्तों ये जो नाम है वी आर सारंगी, तो ये आप लोगों को याद रखना है, यही जो है वो झारखंड हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। तो आगे हम लोग देखते हैं इसके बारे में जानकारी। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए विद्युत रंजन सारंगी के नाम की सिफारिश की है। तो देख-, देखिए ये जो है इनका पूरा नाम है विद्युत रंजन सारंगी, तो ये पूरा नाम है, ये नाम को आप लोगों को ध्यान रखना है। तो सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने झारखंड हाईकोर्ट के लिए इनके नाम का सिफारिश किया है, तो मतलब मुख्य न्यायाधीश जो है वो वी आर सारंगी बनेंगे झारखंड हाईकोर्ट की, तो ये याद रखेंगे। वी रंजन सारंगी यानी कि विद्युत रंजन सारंगी झारखंड हाईकोर्ट के पूर्व चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा का स्थान लेंगे। तो दोस्तों संजय कुमार मिश्रा जो पूर्व में झारखंड हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे, इनकी जगह पर अब बनेंगे वी रंजन सारंगी यानी कि विद्युत रंजन सारंगी। तो ये संजय कुमार मिश्रा का स्थान लेंगे, तो ये आप लोग याद रखेंगे। संजय कुमार मिश्रा का जो है कार्यकाल खत्म हो चुका था, तो इसी कारण से इनके जगह पर विद्युत रंजन सारंगी अब झारखंड हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बनेंगे। विद्युत रंजन सारंगी इससे पूर्व उड़ीसा हाईकोर्ट के वरीयतम जज रह चुके हैं। तो विद्युत रंजन सारंगी इससे पहले उड़ीसा हाईकोर्ट के वरीयतम जज रह चुके हैं, ये भी आप लोग थोड़ा सा याद रख सकते हैं। विद्युत रंजन सारंगी सत्ताईस सालों तक उड़ीसा हाईकोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में वकालत कर चुके हैं। तो इनके बारे में अगर जानकारी को है देखना तो ये है कि उड़ीसा हाईकोर्ट में ये सत्ताईस साल तक और सुप्रीम कोर्ट में ये वकालत भी कर चुके हैं, जो अभी झारखंड हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस होंगे। अब दोस्तों हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं थोड़ी सी जानकारी को। किसी भी राज्य के हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति भारतीय संविधान के अनुच्छेद 2017 के तहत किया जाता है और यह राष्ट्रपति द्वारा सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और उस राज्य के राज्यपाल के परामर्श द्वारा किया जाता है। तो ये आप लोगों को याद रखना है, यह आप लोगों का सिविक से भी रिलेटेड है, रिलेटेड है, तो आप लोग इसको भी थोड़ा सा याद रखेंगे कि किसी भी राज्य का जो है हाई कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश की जो नियुक्ति होती है, चीफ जस्टिस की नियुक्ति होती है, वह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 217 में बताया गया है। और 217 के तहत में कहता है कि जो चीफ जस्टिस होते हैं हाई कोर्ट के, उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, यानी कि प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। ये भी आप लोग याद रखेंगे। और प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे उनका और जिस राज्य में चीफ जस्टिस का नियुक्ति करना है तो उस राज्य के राज्यपाल के परामर्श लेने के बाद में ही राष्ट्रपति के द्वारा चीफ जस्टिस की नियुक्ति की जाती है। तो ये आप लोग याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। तो राष्ट्रपति के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और उस राज्य के राज्यपाल के परामर्श के द्वारा ही राष्ट्रपति द्वारा चीफ जस्टिस जो है उस हाई कोर्ट का नियुक्ति किया जाता है और यह भारतीय संविधान के आर्टिकल 217 में है। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इतनी सारी जानकारी का आप लोग ध्यान रखना है, लेकिन अभी हम लोगों को जो है जानकारी ध्यान रखना है वह है कि झारखंड हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश जो हैं वह बन गए हैं अभी विद्युत रंजन सारंगी। तो ये आप लोग याद रखेंगे।